24 के विषय में जो 24 घंटा चिंता में डाल दिया है भाजपा को, वह एकमात्र देश का जो राज्य है वो बिहार है। कि BJP जो जिसको लगता है कि उसको कोई हरा ही नहीं सकता है, उसको अब लगने लगा है कि 24 उसके लिए बहुत मुश्किल होने जा रहा है। जो लोग सिर्फ एक की बात कर रहे हैं, एक राष्ट्र हो, एक धर्म हो, एक रंग हो, एक भाषा हो, जो इस तरह की बात करते हैं वो भाजपा है और उसके पीछे एक संगठन है। सत्ता को प्राप्त करने के लिए किसी ग्रंथ का अगर कोई सहारा ले, उससे ज़्यादा अलोकतांत्रिक तो हो ही नहीं सकता है। इन एजेंसियों का जो अपना चित्र था, जो अपना इमेज था, उसको भाजपा ने ध्वस्त किया है। ये तो भारतीय जनमत का अपना आकांक्षा है, उसको पूरा करना ही तो राजनीति की अंतिम इच्छा है। राजनीति की पहली परिभाषा भी यही कहती है कि समाज में सबसे अच्छा व्यवस्था कैसे हो।
क्या बिहार में अब BJP की फुल फ्लेज सरकार आएगी? बिहार लेबोरेटरी है। अब लगातार आरएसएस की जितनी प्रयोग है हिंदू मुस्लिम का, और ये सारे प्रयोग बिहार में हो रहे हैं। आज भी दरभंगा में पोस्टर लगे हैं। तमिलनाडु वर्सेस बिहार की कोशिश हुई, अब गुजरात वर्सेस बिहार की कोशिश हो रही है। मेरे साथ RJD के प्रवक्ता प्रोफेसर साहब हैं। प्रोफेसर साहब, NAWALKISHOR जी, बताइए कि कोई सॉल्यूशन है आप लोगों के पास? आज दरभंगा में पोस्टर लग रहे हैं, अब सारी आरएसएस की प्रयोगशाला बिहार में है, अब बच नहीं पाएंगे आप लोग।
देखिए, बिहार में जिस राजनीति को आप देख रहे हैं वही सबसे बड़ी चिंता है। 24 के विषय में जो 24 घंटा चिंता में डाल दिया है भाजपा को, वह एकमात्र देश का जो राज्य है वो बिहार है। और बिहार में जो परिवर्तन हुए हैं विगत वर्षों में, और उसने जो संदेश दिया है, सिर्फ बिहार में नहीं पूरे देश में ये संदेश दिया है कि BJP जो जिसको लगता है कि उसको कोई हरा ही नहीं सकता है, उसको अब लगने लगा है कि 24 उसके लिए बहुत मुश्किल होने जा रहा है। और यही कारण है कि जो आप बोल रहे हैं,
कैसे कैसे संसाधन कहाँ है आप लोग के पास? टीवी नहीं है, अखबार नहीं है, संसाधन नहीं है, BJP से कैसे लड़ेंगे?
देखिए, लोकतंत्र में सबसे बड़ा संसाधन जो है वो आम जनता है, और सबसे बड़ा संसाधन जो आप मीडिया की बात कर रहे हैं, उस मीडिया से महत्वपूर्ण आप हैं। उस मीडिया से महत्वपूर्ण आज की जनता जो एक जागरूक नागरिक है वो अपने आप है, अपने आप खोज लेती है, अपने आप उसको पता चल जाता है कि इस देश में अभी किस तरह की मत की ज़रूरत है। और उसको लगता है कि जो पिछले 8-9 वर्षों में भाजपा के शासन को देख चुके हैं, उसमें उन्होंने बेरोजगारी अनुभव की है, उन्होंने तमाम तरह के तनाव, वो चाहे जातीय हो, चाहे धार्मिक हो, चाहे सामाजिक हो, चाहे रीजनल स्टेट के बीच में लड़ाने का भी जो फेक वीडियो के माध्यम से जो प्रयास था, वो तो पता चल गया कि इस देश में किसने कराया और कैसे हुआ वो।
हिंदू मुस्लिम का कोई काट है, बच पाएंगे आप लोग उससे?
देखिए, हिंदू मुस्लिम का मतलब ये नहीं है कि हिंदू बना मुस्लिम। हिंदू और मुस्लिम तो इस देश के हिस्से हैं, और ये हिंदू भी जानता है और मुस्लिम भी जानते हैं। और पूरा विश्व में जो भारतीय लोकतंत्र का परिचय है वह हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई है।
हिंदू राष्ट्र का बैनर लग रहा है दरभंगा में, आज पूरे दरभंगा में लगा है।
देखिए, वो भी एक लोकतंत्र का हिस्सा है, जो चाहे जो भी बैनर लगाए, लेकिन जो भारत राज्य का जो अपना चित्र है, यूनियन ऑफ स्टेट्स, जिसमें कि तमाम तरह की विभिन्नताओं को स्वीकार किया गया, अनेकता में एकता हमारा परिचय है। जो लोग सिर्फ एक की बात कर रहे हैं, एक राष्ट्र हो, एक धर्म हो, एक रंग हो, एक भाषा हो, जो इस तरह की बात करते हैं वो भाजपा है। और उसके पीछे एक संगठन है जो पूरे देश में इस तरह का भ्रम फैलाने का कोशिश कर रही है, हालांकि उसका कोई आधार नहीं है। अब पूरा दक्षिण देखिए एकदम समाप्त है। जिन तरह की वो बात कर रहे हैं और पूरे पूरे देश में एक माहौल बनाना चाहते हैं कि हमारे अलावा सब भ्रष्ट हैं। आप अगर मेघालय को देखिएगा, जिसमें 60 में से 58 सीट वो हार गए और उनके साथ बैठ गए सरकार में, जिनको वो बोलते रहे मंच से, खुले मंच से, कि उनसे भ्रष्ट इस देश में कोई नहीं है।
तो सीखिए ना आप लोग BJP से, वो तो गठबंधन करता है ना, आप लोग तो गठबंधन नहीं कर पाते हैं।
देखिए, अगर भाजपा से ही सीखकर हमें राजनीति करती होगी तो भाजपा के बगैर भाजपा की जगह दूसरे की जरूरत क्या है? हमारी राजनीति अलग है और अलग हमारी राजनीति ये है कि जो भारतीय संविधान के आधार पर जो भारतीय राज्य की मूल कल्पना है, आप अगर देखिएगा या पढ़िएगा, आप पढ़ते भी होंगे, सारा जानकारी आपके पास होगा, संविधान सभा का जो मानस मूल्य है इस देश के लिए वो है बहुलवाद।
क्या है राजनीति आप लोग? अब रामचरितमानस से देश चलेगा, मनुस्मृति से देश चलेगा।
देखिए राम मनुस्मृति की तो बात अलग है, लेकिन रामचरितमानस की जिसकी बात कर रहे हैं वो आज पहला दिन थोड़े है। वो कौन नहीं जानता है, कौन हिंदू नहीं जानता है उसके विषय में। और जो बातें उसमें है जिस पर चर्चा हुई, उससे तो खतरनाक बात संघ प्रमुख मोहन भागवत जी कह गए। तो अगर किसी हिंदू को समझना होगा तो वो सब समझ जाएगा कि हम क्या बोल रहे हैं, हमारी अपनी आस्था कितनी है और उनकी आस्था कितनी है। सत्ता को प्राप्त करने के लिए किसी ग्रंथ का अगर कोई सहारा ले, उससे ज़्यादा अलोकतांत्रिक तो हो ही नहीं सकता है। आस्था की बात जहाँ पर कही जा रही है, आप व्यवस्था परिवर्तन करने का माध्यम बना देते हैं आस्था को। आस्था व्यवस्था हासिल या सत्ता हासिल करने का मार्ग नहीं हो सकता है। आस्था अपने मन का है, जो कि हर व्यक्ति, हर हिंदू एक आस्था रखता है।
आप लोगों पर आरोप लग रहा है कि आप लोग इनकम टैक्स ईडी को कॉपरेट नहीं कर रहे हैं।
देखिए, ये बात तो आज तक ईडी, सीबीआई, इनकम टैक्स ने भी नहीं कहा। ये कौन कह रहा है? ये वही लोग कह रहे हैं जिनको लगता है कि इन संस्थाओं के माध्यम से, इन एजेंसियों के माध्यम से, जिस पर देश के हर एक व्यक्ति को भरोसा है कि यही संस्थाएं हैं जो अंतिम जगह है जहां से न्याय मिल सकता है, उस संस्था को, उस एजेंसी को, उस एजेंसी के जो इमेज है उसको सबसे चोटिल तो भाजपा ने किया है पिछले 8-9 सालों में।
लेकिन आप लोग, तेजस्वी यादव कई बार कहे हैं कि BJP, सीबीआई, इनकम टैक्स अब विश्वसनीय नहीं है, इनकी कोई क्रेडिबिलिटी नहीं है, सरकार इस्तेमाल कर रही है।
नहीं तो बिल्कुल बोले, लेकिन उनका आशय क्या है? आशय है कि इस सरकार ने इन एजेंसियों का जो अपना चित्र था, जो अपना इमेज था, उसको भाजपा ने ध्वस्त किया है। उस एजेंसी पर सवाल नहीं उठाया है।
लेकिन modi जी कह रहे हैं कि सब जो आरोपी हैं, मैं चोर तो नहीं कहूँगा, ये अच्छा शब्द नहीं है, जो आरोपी हैं अभी वो सब एकजुट हो रहे हैं।
अखिलेश यादव हो या नीतीश जी हो या तेजस्वी हो, आम आदमी पार्टी हो, सब एकजुट हो रहे हैं।
नहीं, लेकिन वो जो लोग एक साथ आ रहे हैं उनके विषय में उनका एक मत हो सकता है, लेकिन हम तो ये देख रहे हैं ना कि जो लोग भाजपा के द्वारा ही चर्चित, भ्रष्टाचार के चर्चित चेहरे थे, पूरा देश जानता है कि येदियुरप्पा कौन है, नारायण राणे कौन है, शुभेंदु अधिकारी कौन है, मुकुल राय कौन है, पूरा देश जानता है। और उन्होंने ही चिल्ला चिल्ला कर कहा था इस देश को कि सबसे भ्रष्ट जो चेहरा है वो यही है। उनके यहाँ जाने के साथ ही वो सारी जो विमर्श थी, वो सारी बातें समाप्त कैसे हो गई? तो ये तो कोई भी देखेगा तो कहेगा ना कि चोर मत।
आज दिल्ली में गिरफ्तारी हुई है पोस्टर लगाने पर कि देश बचाओ modi भगाओ पर गिरफ्तारी हुई, क्या कहेंगे आप?
नहीं, देखिए, जब सत्ता लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं के मौलिक ढांचों को समाप्त करने पे तुला है तो कुछ भी हो सकता है। हो सकता है आपके हमारी बातचीत को भी वो मान ले कि हमारे खिलाफ में है। तो इसका जवाब तो पहले भी देश की जनता दे चुकी है एक समय में, और जब जब ऐसा कोई प्रयास करता है तो देश की जनता उसको जवाब देती
अखिलेश जी ने आशंका जताई है कि मुझे गिरफ्तार किया जा सकता है,
है। नहीं, ये तो देखिए, विपक्ष में जो लोग भी हैं उनके मन में अगर ये आशंका है तो उसके आधार है। आप देखे ही हैं कि जो कहते हैं कि हम ये नहीं कर रहे हैं, हम इसका कोई गलत दुरुपयोग नहीं कर रहे हैं, ये तो पूरा देश जान रहा है कि संस्थाओं का, एजेंसियों का जो दुरुपयोग हो रहा है उस पर कई सारे
तो आप लोग काहे नहीं, मैं BJP तो सबसे अलायंस कर लेती है, आप लोग भी मैनेज हो जाइए।
नहीं, देखिए, हम लोग की राजनीति प्रबंधन की नहीं है, हम लोग की राजनीति जन सरोकार के मुद्दों से है।
आप लोग को क्या पड़ी है?
आपने देखा भी होगा 2020 में जब तेजस्वी यादव बिहार के सबसे लोकप्रिय नेता के रूप में, सबसे सिंगल लार्जेस्ट पार्टी के रूप में उभर कर सामने आए, तो उन्होंने बातें क्या कही थी? उन्होंने जो बातें कही थी वो रोजगार से उसका लेना देना था, संस्थाओं को बचाने से उनका लेना देना था, कमाई।
आपको लगता है रोजगार के नाम पर लड़ पाएंगे आप लोग BJP से?
देखिए, मूल जो उद्देश्य है किसी भी सरकार का या मूल जो आकांक्षा है जनता का, वो तो यही है कि उन्हें रोजी रोटी मिले, उन्हें अमन चैन मिले, उन्हें एक ऐसा जगह मिले जहाँ पर कि किसी तरह के उन्माद और तनाव की परिस्थिति नहीं बने। ये तो भारतीय जनमत का अपना आकांक्षा है, उसको पूरा करना ही तो राजनीति की अंतिम इच्छा है। राजनीति की पहली परिभाषा भी यही कहती है कि समाज में सबसे अच्छा व्यवस्था कैसे हो, वह राजनीति का अंतिम उद्देश्य है।
टीवी अखबार पर क्या राय है? आप तो जाते भी है पैनलिस्ट में, लगता है वो लोग एक पार्टी विशेष, सरकार विशेष के पक्ष में है?
देखिए, ऐसा बिल्कुल इसलिए लगता है कि कई बार ये लगता है कि जो लोग वह ब्रेकिंग न्यूज़ चलाते हैं या जिन विषयों पे डिबेट करते हैं वो जन सरोकार के मुद्दे से कोसों दूर हैं, उनसे कोई लेना देना नहीं है।
भारत में आरजेडी एकमात्र पार्टी है, लालू यादव की पार्टी, जिसने अब तक BJP से गठबंधन नहीं किया और यही उसकी विश्वसनीयता का एक सबसे बड़ा पैरामीटर है। क्या लगता है आप लोगों को, क्या 2024 में आरजेडी निपट पाएगी BJP से या BJP आरजेडी को निपटा देगी? फैसला आपका ज़्यादा ज़रूरी है। आप अपने कमेंट सेक्शन में हमें बता सकते हैं। कैमरामैन आशीष के साथ shambhu kumar singh, national Dastak, Delhi. National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो NATIONAL DASTAK को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। NATIONAL DASTAK को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।